हेलो फ्रेंड्स मैंने हैं और आपका स्वागत है हमारी चैनल ओल इन वन होम एक्सपर्ट में आज मैं आपके साथ शेर करने जा रही हूं मीठी मठ्री रेस्पी जिसे आप बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं और जब भी मीठे का मन हो आप इस रेस्पी को जरूर ड्राय करें और का आनंद ले चलिए तो रेस्पी को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब कर दें चलिए तो रेस्पी को स्टार्ट करते हैं तो मठ्री बनाने के लिए यहां मैं ले रही हूं दो कप मेंदा का और अब में डालूंगे इसमें वन फुर्ट कप गी कि जी मौन के लिए इससे हमारी मठडी अच्छी खस्ता बनके तेयार होंगी तो बस अब हम मौन को अच्छे से मेंदा में मिक्स कर लेंगे क्योंकि यह प्रॉसेश बहुत ज़रूरी रहती है इस प्रॉसेस से हम तो हमें जो दोटेयार करना है वह एकड़ मेंदा में मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर हम तयार करेंगे याद रखना यहां डोव हमें सक्त बनाकर तयार करना है मतलब पूरी से भी सकत डो बनाकर हम तयार करेंगे अगर आप डो अच्छा सकत तयार नहीं करेंगे न तो आपकी मठ्री खस्ता बनकर तयार नहीं होंगी तो देखिए यहां मैंने अच्छे से आठे को गूत लिया है अब बस करना क्या है 20-25 मिनिट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि हमारा डो अच्छे से सैट हो जाए तेखिए यहां 20-25 मिनिट हो चुके हैं चलिए तो हम डो को एक बार और एक साकर लेते हैं डो हम एक साकर लेंगे और लीजिए डो हमारे बिल्कुल रेडी है अब हम इसके लोई काट लेंगे इस तरीके से हम इसकी लोई काट लेंगे और पेड़ा इस तरीके से पेड़े बनाकर हम तयार कर लेंगे और पेड़े बनाने के बाद हम इसे हलका सा बेल लेंगे और मठरी का शिप दे लेंगे देखिए इस तरीके से हम इस प्रोसेस को करेंगे देखिए यह मैंने एक मठरी बना कर तयार कर लिए है देखिए इस तरह मठरी बनाने के बाद हम इसे चाको की हेल्प से इस तरीके से यह कट लगा लेंगे जिससे हमारी मठरी सेकने के समय फूलेना इसी तरीके से हम सारी मठरी बना कर तयार कर लेंग और तेल भी हमारा अच्छा गरम हो चुका है तो चलिए हम मठ्री को उन में डाल देते हैं यहाँ याद रखने वाली बात यह है कि हमें मठ्री को हाइज फल्यम पर नहीं फ्राइ करना है लोट्ू मीडियम फिलें पे फ्राय करना है, तो जब मैंने मठ्री डाली थी ने, तो यह देखा था ना, आपने धीरे धीरे करकर ऊपर आई। और बस इसी तरीके से हम लोट्ू मीडियम फ्राय करेंगे। और दोनों तरफ से हम golden brown color आने तक सेक लेंगे तो देखिए मेरी मठरी अच्छे से fry हो चुकी हैं चलिए तो इन्हें हम निकाल लेते हैं देखिए कलर देखना कितना अच्छा आया है चलिए तो अब हम ऽैंने निकाल लेते हैं तो यहां हमारी मठरी बिलकुल ready है चलिए तो यहां मैंने कड़ाई को गरम उने रख दिया है और उसमें डाली यह मैंने एक कप शक्त और जितनी में शक्त लूँगी उसका अधा पानी दोगी तो यह गया आधा कप पानी यहां हमें चाशनी दो तार की है तो चाशनी बनाने के लिए पहले हम चीनी को पानी में अच्छे से घोल लेंगे और उसके बाद तीन से चार मिनिट चलाएंगे तीन से चार मिनिट इसे अच्छे से पकाएंगे और फिर उसके बाद हम चेक करेंगे कि हमारी चाशनी कैसी बनी है यहां तीन से चार मिनिट हो चुके हैं और देखिए नशनी बिल्कुल बनकर रेडी है तो बस इस स्टेज पर आकर हम करेंगे गैस को ओफ चलिए तो अब हम मठ्री को पाग लेंगे तो हम पहले मठ्रियों को इस कडाई में डाल लेंगे इस तरीके से और फिर हम दोनु तरफ से पलटते हुए इसको इस तरीके से पाग लेंगे लीजे तो हमारी मीठी मठ्री बिल्कुल रेडी है चलिए तो अब हमें से प्लेट में ट्रांस्वर कर लेते हैं लीजे तो रेडी है हमारी मीठी मठ्री आप भी इस रेसिपी को जरूर ट्रै करें और हमें कमेंट करकर बताए आपको हमारी रेस्पी कैसी लगी अगर आपको हमारी रेस्पी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें ट्रेंड और फैमली के साथ शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो को अपडेट मिल सके चलिए तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई